हाई फ्रेंट्स आराध्य की रस्वई में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है तो आज मैं बना रियो आलो और मेंगन की एक दब मसाले दार चटपटी सी सबजी तो फ्रेंट्स वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो के नीचे लाइक का बटन दबाना बिल्कुल मैं लिया है सौंफ दस बार मने काली मिर्श और एक चौथाई चमब से मेथी दाना तो सारी चीजों को हमने एक पैन में डाल के एक तम लोटू मीडियम फ्लेम पे धीरे धीरे मसालों को अच्छे से भून लेना है जब तक हमारे मसालों में से अच्छी सी खुश्बुनी आने लगती है तब तक इसको हम भूनेंगे तेज आच पे बिल्कुल भी नहीं भूनेंगे तो यहां देखिए यह मसाले हमारे अच्छे से भून गए है इनको हम ठंडा करके पीस लेंगे और यहां मैंने लिया है चार आलू छील के मैंने काट लिया है दो बैंगन लिये है जो अब यहां पे हम डाल देंगे एक प्याज मेडियम साइज का बारीक कटा हुआ तो प्याज को हमने यहां पे बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है बस एक दो मिनट के लिए ही इसको मैं चलाओंगी उसके बाद इसमें हम डालेंगे आलू और बैंगन को डाल देंगे और उस अब इसमें हम डाल देते हैं बैंगन को तो सारे बैंगन इसमें डाल दिये हैं इसको एक बार अच्छे से मिक्स कर देते हैं और अब इसमें हम डाल देंगे आलू भी डाल देते हैं तो सारी चीजों को मैंने इसमें डाल दिया है आलू बैंगन दोनों ही डाल दिये हैं इस को कि यह देखे काफ बीच पे ही पकाया है यह देखिए का आपक ही इसको पकाते वे 8-10 मिनट हो गया है कि म erlebt बीच पीच पकई थोड़ा सदोबे दिया है और सदों नमक Perm点 आपके मिल देखे स्ट वालू चाहिकों पल-ड़कि hate और आधा ही चमज डालेंगे लाल मिर्स अपने टेस्ट के सबसे भी डाल सकते हैं और यह मैंने डाल दिया जो भुनावा मसाला हमने पीस के रखा वा था यह इसमें डाल दिया है और अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे और मिक्स करने के बाद हम इसको ढ़क के पकाएंगे चा और हमारी आलू बैंगन की सबजी एकदम बनके त्यार हो गई है देखे देखने में ही कितने अच्छी लग रही है और आप इसको जब बनाएंगे ना तब आपको इसका टेस्ट भी बहुत पसंद आएगा तो लीजे आलू बैंगन की सबजी तो हमारी त्यार है अब गर्म गर्म पराठों के साथ आपसे सर्व कीजिए आपको बहुत अच्छा लगेगा टेस्ट बहुत ही सच में बहुत अच्छा आता है और एक बार बनाके जरूर ट्राइग कीजिए और वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो के नीचे लाइक का बटन दबाना बिल्कुल मत भूलेगा तो चलिए फिर मिलते हैं किसी और रेसिपी के साथ तब तक के लिए बाई